हेलो फ्रेंड्स, rekharecipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं विंटर की टेस्टी और हेल्दी रेसिपी methi matar malai. Methi matar malai बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में दो चम्मच वेजिटेबल oil लिया है और 100 ग्राम मेथी की पत्तियाँ इसमें डाल दी हैं। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारी मेथी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब उसी पैन में हम दो चम्मच oil लेंगे और रफली chopped onion, ginger, garlic और Green Chilli, इन सबको हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारा अनियन ब्राउन हो चुका है। अब साथ में हम रफली chopped टमाटो डाल देंगे। मैंने यहाँ पर दो टमाटर डाले हैं। अब इसमें 10-12 पीसेस काजू के डाल देंगे। इससे हमारी सब्जी का टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। अब हमें ये सारा मिक्सचर अच्छे से पकाना है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून salt और आधा कप पानी डाल दिया है। इसे हम अच्छे से पकाएंगे धीमी आंच पर, पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए हमारा अनियन टमाटो का मिक्सचर बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसे ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब उसी पैन में हम एक तेज पत्ता, दो लौंग, एक छोटी इलायची डालेंगे और जो हमारा टमाटो अनियन का फाइन पेस्ट है उसको हम स्ट्रेन कर लेंगे अच्छे से, ताकि हमें एक फाइन ग्रेवी मिल जाए। ये देखिए हमने सारा अपना मटेरियल मिक्सचर स्ट्रेन कर लिया है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और साथ में ही आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे। ये देखिए पाँच मिनट के बाद ग्रेवी का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब हम इसमें दो चम्मच फ्रेश मलाई डालेंगे या fresh cream, आप चाहें तो अमूल क्रीम का प्रयोग भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर घर की मलाई का प्रयोग किया है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मिक्स करने के बाद इसमें आधा कप boiled मटर डाल देंगे। ये मटर मैंने पहले से ही बॉईल कर कर रख लिए थे। अब हम इसमें मिक्स कर देंगे।
और साथ में ही फ्राई की हुई मेथी डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा methi matar malai बनकर रेडी हो गया है। इसे fresh cream से Garnish करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।